नमस्कार। तो कल रात को हरियाणा का प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ गई है राउंड टू की अलॉटमेंट, और अब देखते हैं कि क्या हुआ। ये मैंने आपके लिए एक्सेल शीट बनाई है। इससे पहले कि हम एक्सेल शीट को एनालिसिस करें, और फिलहाल जो मैंने मोटा मोटी नज़र डाली कि गवर्नमेंट एलोकेशन अभी बहुत नीचे नहीं गिरी है। तो अगर अब MBBS को सिलेक्ट करके आ, मैं अगर देखूं कि फाइनल एडमिशन कहाँ पर हुआ है, और लेट से मैं ओपन कैटेगरी को सिर्फ सिलेक्ट करता हूँ और सारे मैं ले लेता हूँ गवर्नमेंट कॉलेजेस, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा फ़िलहाल नीचे नहीं गिरा है। हमने MBBS देखना है सिर्फ, और हमने ले लिया सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज, राइट। तो अगर सबसे नीचे भी हम जाते हैं तो जो हम सबको उम्मीद लग रही थी, आपस में हम सब बातचीत कर रहे थे कि इस बार सब लोग बाहर चले जाएंगे ऑल इंडिया कोटा वाले, क्योंकि बॉन्ड आ गया है, बॉन्ड आ गया है। तो आप देखिएगा कि जो लास्ट सीट है वो अभी भी 600 नंबर पे ही है, जो कि अटल बिहारी वाजपेयी में एलोकेट हुई है। तो लास्ट के हिसाब से फिर भी नीचे है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है, राइट। और ये सभी बच्चे देखिए ऐसे हैं जिनको लास्ट लास्ट राउंड में सीट नहीं मिली थी, इस राउंड में मिल गई है। तो डेफिनेटली कुछ लोग बाहर गए हैं जो लास्ट ईयर लास्ट राउंड में अलोकेटेड थे, और उसका फ़ायदा यह ये हुआ है कि 600 नंबर वालों को भी सीट मिल गई है जिन्होंने हरियाणा का फॉर्म भरा हुआ था। लेकिन अब सवाल ये आता है कि क्या ये लोग अभी भी काउंसलिंग में हैं? क्योंकि देखिए समटाइम ना हम फॉर्म भर देते हैं और पैरेलली क्या हो रहा था, पैरेलली एमसीसी का रिजल्ट आ रहा था, राइट। तो पता चले कि इन लोगों ने एमसीसी का फॉर्म भी भर दिया, क्योंकि लोगों को ईगरनेस रहती है ना। तो राउंड टू हरियाणा का चॉइस फिलिंग कर कर दी, क्योंकि चॉइस फिलिंग तो सत्रह तारीख से स्टार्ट हो गई थी, और इतनी देर में जब ये रिजल्ट आया, कैसे आ तो पहले चुका था ऑल इंडिया कोटा का रिजल्ट, पर कुछ लोग भर देते हैं। तो फिर भी देखिए काफ़ी बच्चे ऐसे हैं नीचे वाले जिनको इस बारी में सीट मिल गई और लास्ट ईयर तक सीट नहीं मिली थी लास्ट राउंड में। तो इतने सारे तो जनरल कैटेगरी के हो गए ना, देखिए सब खाली थे जो पहले, और इन सबको इस बार सीट मिल गई। तो 600 से 603 से 600 फिर भी लास्ट नज़र आ रहा है स्कोर्स, जो कि राउंड वन के मुकाबले काफ़ी नीचे आ गया। और देखिए काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो लास्ट राउंड में एलोकेशन नहीं हुआ था, लेकिन अब ये देखिए कि सब बच्चों को ऑल इंडिया कोटा मिल सकता था, बट वो छोड़ के इन्होंने प्रेफर करा है हरियाणा में ही रहना। और मेरे भी कई लोगों से इनफॉर्मली बात हुई, घुमा फिरा के लोग यही बोलते हैं अरे सर दे देंगे चालीस लाख की क्या बात है, बच्चे को कहाँ हम इतना दूर भेजें, केरला, कर्नाटका या नॉर्थ ईस्ट, क्योंकि इन मार्क्स पे जब आपको ऑल इंडिया कोटा मिल रहा था तो मोस्टली दूर मिलेगा, नॉर्थ में या even central India Hindi belt में मिलना मुश्किल था। और देखिए मैं वही कहता, भाई सरकार की चाल थी या सरकार का सोच थी कि 650 नंबर वाले बाहर चले गए, 600 नंबर वाले तो मिल गए। अब या तो 600 नंबर वाले पूरी फीस भर दें या फिर देहात में जाके मरीजों की सेवा करें। दोनों केस में सरकार को फायदा हो गया ना। तो ये लॉजिक हो गया इनका। अब काफ़ी लोग ऐसे हैं जैसे 615 वाले जो फिर भी ये सोच रहे हैं कि हरियाणा में हम रहें या ना रहें। और उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, क्योंकि हरियाणा में क्या है, काफ़ी बच्चे, मैं तो कहूँगा आधे समय हरियाणा के जो बच्चे हैं जो नीट की तैयारी करते हैं वो दिल्ली में स्कूलिंग करते हैं और उन सबका नंबर आ जाता है कहाँ, दिल्ली में। तो इस बार बहुत अच्छा काम ये हुआ है, आईपी का आज से शुरू होने वाला ऑफलाइन राउंड, और आईपी ने भी ना वो लिस्ट निकाल दी है जिन लोगों ने आईपी का फॉर्म भरा है। तो मैंने ऐसे बिल्कुल रैंडमली एक बच्चे का नाम चेक करा, ये आशीष, जिसको फिलहाल पंडित भगवंत दयाल मिल गया है और इसका नाम ये आईपी की लिस्ट में भी है। तो अब ये जरूर आईपी में ट्राई मारेगा भगवत दयाल में रिपोर्ट करने से पहले, और ये भी हो सकता है कि अगर आईपी मिल जाएगा तो भगवत दयाल में रिपोर्ट नहीं करेगा, छोड़ देगा अपने ग्यारह हजार रुपये। तो और तीसरी लिस्ट आ चुकी है एमसीसी की, जिसमें सारे एडमिटेड और कैंडिडेट्स हैं राउंड टू तक के। तो जो भी आप में से एनालिसिस करना चाहते हैं, डीप एनालिसिस करना चाहते हैं, वो तीन चीज़ें खोल के रखिए। आईपी की ये लिस्ट खोल के रखिए कि किस किस ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है आईपी के राउंड टू के लिए। आप, और आपको ये भी पता है कि आईपी में टोटल इतनी सीटें हैं, तो आपको ये पता है कि इस समय कितनी सीटें वैकेंट है सारे कॉलेजेस में कैटेगरी वाइज। फिर आप खोलिए आईपी की पूरी लिस्ट, आप खोलिए एमसीसी की एडमिटेड लिस्ट, और आप खोलिए अपनी हरियाणा की एक्सेल। इन तीनों का इस्तेमाल करके पीछे तीन एक्सेल बना के मेरे ख्याल से आप में से कोई भी परफेक्टली देख सकता है कि उसका आने वाले तीन दिन में इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में एडमिशन होने का कितना चांस है। और एक्चुअली उससे ज़्यादा ना उसके नीचे वाले देख सकते हैं, क्योंकि मेरे पास कई लोग ऐसे थे कि फिलहाल लेट्स उनको कल्पना चावला मिला है और वो चाहते थे पंडित भगवत दयाल में जाना, ठीक, तो वो ये एनालिसिस कर सकते हैं कि अगर ये सारे बच्चे अगर आईपी में चले गए या ये ऑलरेडी जा चुके ऑल इंडिया कोटा में, तो, तो आप कल्पना चावला से भग, पंडित भगवत दयाल पहुंच जाएंगे अगले राउंड में। विच मीन्स राउंड टू में आप अपने नीचे वाले कॉलेज में रिपोर्ट मत कीजिए भगत फूल सिंह में, क्योंकि आपको अगले राउंड में कल्पना चावला या पंडित भगवत दयाल मिल सकता है। सो तीनों को अगर आप देखेंगे एक्सेल शीट को हरियाणा की, मतलब हरियाणा, एमसीसी और आईपी, तीनों आपको मैंने दिखा दिया। और मैं बार बार आपसे रिपीट करता हूँ, देखिए एनालिसिस हम भी करते हैं जो हमारे प्रीमियम इंडियन काउंसलिंग के कस्टमर होते हैं, जो शुरू से हमारा फुल पैकेज लेकर चलते हैं, जिसकी कॉस्ट हम फीस जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये लेते हैं, तो उनको हम ये उनके लिए एनालिसिस हमने खुद कर रहे हैं जो भी हमारे क्लाइंट्स हैं, और जो हमारे क्लाइंट नहीं है मैं बार बार कहता हूँ कि आप प्लीज़ खुद कीजिए, आपको मैंने बता दिया, आप अपना दिमाग इतना लगाइए और फिगर आउट कर लीजिए तीनों एक्सेल शीट को मिला के कि आपका चांस कितना है, ठीक है। तो ये तो हो गया जी सरकारी अप्रोच कैसे करनी है। अब दूसरा इंटरेस्टिंग चीज़ भी आपको बता देता हूँ।
वो आ जाएगी प्राइवेट की बुरी हाल। तो हमने अभी देखा कि सरकारी तो 600 पे ख़त्म है, अब राउंड वन में cut off देख के लोग हिल गए। अरे सर क्या कहते हैं, तो आपको चलो ये तो सभी ले सकते हैं। सेम जनरल कैटेगरी में एक्चुअली से मैनेजमेंट भी आ जाती है ना। आखिरी जो सीट है MBBS की वो आ चुकी है एक सौ तिरपन नंबर पे। जी हाँ, that means एक सौ तिरपन नंबर पर भी MBBS मिल गया है राउंड टू में। ऑल इंडिया रैंक तकरीबन सात लाख। और राउंड वन में क्या हुआ था जी, शायद साढ़े तीन सौ नंबर के ऊपर था झज्जर भी। और इसकी वजह ही ये है जो मैंने कहा आपसे। और इसी में अगर हम बी सी बी घुसा दें तो आप देखेंगे कि जो लास्ट रैंक है वो पहुंच चुकी है 105 नंबर पे। That means 105 number वाले को भी MBBS की सीट मिल गई है। बी सी ए को और घुसा दें तो 104 नंबर बी सी 104 नंबर तक आ गया। तो 104 105 नंबर हरियाणा डोमिसाइल अगर आपका है तो आपको आराम से सरकारी सीट, प्राइवेट सीट मिल गई है। और थोड़ा अगर एस सी वी सी में आ जाए तो मेरे को डाउट है कि ये मामला 100 से भी नीचे चला गया है, 125 से थोड़ी ऊपर ही है। That means बहुत कम मार्क्स पे इस बार MBBS हो गया, क्योंकि लास्ट ईयर मुझे याद है 180 नंबर वाले भी स्ट्रगल कर रहे थे, उनको MBBS की सीट नहीं मिली थी, ड्रॉप करना पड़ा इस साल। और यही देखिए मैं बार बार कहता हूँ, मेरी भविष्यवाणी दोबारा साबित हुई, सच साबित हुई कि राउंड वन में जहाँ पर भी फ्री एग्जिट है ना, उसको देख के कोई भी जजमेंट मत कीजिए। तो राउंड वन की cut off को देख के तो लोग घबरा गए थे, साढ़े तीन सौ नंबर तो झज्जर जा रहा था जी, एस जी टी चार सौ के ऊपर, आदेश पाँच सौ के ऊपर। आदेश भी मैं आपको बताऊं बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है और कोई बड़ी बात नहीं, जो क्योंकि आदेश में एन आर आई सीटें हैं ना, तो अगर मैं नॉर्मल कैटेगरी वाले की भी बात करूं तो देखिए आदेश 302 पे आ चुका था इसी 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 राउंड में। और कोई बड़ी बात नहीं कि अगले राउंड में ये आराम से 270, 280 पे, 260 पे मिलेगा, क्योंकि भाई जो एनआरआई सीटें कन्वर्ट होती हैं, राइट। आप एलोकेशन देखिएगा तो आदेश में कोई एनआरआई कन्वर्जन तो हुआ नहीं है, शायद एक सीट गई है बस एनआरआई की, पांच सीटें हैं एलोकेटेड है जी। देखते हैं कि इसमें से कितने ज्वाइन करते हैं, कर लेंगे, कम नंबर वाले हैं, फीस भर देंगे। लेकिन जो टोटल सीट मैट्रिक्स था उसके हिसाब से तो एनआरआई की सीटें बहुत हैं आदेश के पास, राइट। तो जो हरियाणा का सीट मैट्रिक्स आया था उसमें तो सोचिए जितनी एनआरआई की सीटें हैं ये अभी आएंगी हमारे पास, खासकर प्राइवेट की, ठीक है ना। ये देखिए, ये जो एनआरआई वर्ल्ड होता है ना, एनआरआई की 116 सीटें थी जी, 116, ठीक, जिसमें से सरकारी तो ना के बराबर होती है, 116 में से एनआरआई की आप देखिए नौ नौ, चौदह, दस, तीन तीन बल्कि सरकारी था ये, दस, चौदह, नौ नौ, सात, ये सारी प्राइवेट और फिर डेफिनेटली ये बाकी BDS की थी, राइट। तो ये आप देखिए तीस पैंतीस सीटें हैं और आप टोटल एलोकेशन देखेंगे एनआरआई में, टोटल सारे आप प्राइवेट कॉलेज जोड़ लो तो भी आप देखेंगे कुछ ना है। मतलब मैं सारे जोड़ लेता हूँ अगर एक बार आपकी उसके लिए कि मैंने सारे ही जोड़ लिए और सारी ही मैंने जितनी भी एनआरआई एलोकेशन है सब ले ली मैंने। एनआरआई वन कैटेगरी तो कोई है ही नहीं, तो भी आप देखेंगे कि टोटल जो सीटें एलोकेट है सरकारी मिला के वो भी इक्कीस ही है, राइट। तो मैं बार बार जो समझाता हूँ कि ये सीटें अभी आएंगी, जैसे एसजीटी का एग्जांपल लें जो काफ़ी लोग लेना चाहते हैं। अब एसजीटी में टोटल जो एनआरआई एलोकेशन हुआ है वो दो का हुआ है। अब मानते हैं दोनों एडमिशन ले लेंगे, जबकि एसजीटी के पास एनआरआई सीटें थी कितनी, फोर्टीन, तो बारह बच गई ना। अब ये बारह सीटें अगले राउंड्स में कन्वर्ट होंगी नॉर्मल सीट में। तो जो एसजीटी का cut off फिलहाल था, जो कि मैंने बोला था कि आदेश ही तीन सौ पे आ चुका है, तो एसजीटी तो बुरा ही हाल हो चुका है, फिर भी देख लेते हैं। तो जनरल कैटेगरी भी दो सौ तीस आ चुका है एसजीटी दो सौ तीस, राइट। और मैं बार बार समझाता हूँ कि यहाँ पर वो होता है, इसमें ओबीसी का लक्ष्य नहीं है बट एससी का है एसजीटी में, वो तो एक सौ सत्तावन पे भी मिल गया, ठीक है जी। तो ये देखिए सब कहानियाँ हैं। तो प्राइवेट बहुत गिर गया है, मतलब एक सौ तिरपन पे मेन बात ये था कि जनरल कैटेगरी वाले को भी MBBS मिल रही है और अभी अगला राउंड आना बाकी है। तो जो हरियाणा के भी रहने वाले हैं एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस नंबर वाले, उनको भी मिल जाएगा। इस बार MBBS की ओवरऑल cut off काफ़ी नीचे चली गई है। तो कई मुझसे पूछ रहे हैं कि सर आपका क्या मानना है, क्या हो गया। देखिए ऐसी कोई बात नहीं है कि MBBS का कोर्स पिट गया, जो मैं सबको समझाता हूँ BDS की तरह, क्योंकि अब BDS का देखेंगे एलोकेशन तो अभी भी जिसे बोलते हैं ना कि बस सरकारी ही भरता है, वरना जो टॉप क्लास भी BDS के कॉलेज हैं उनका क्या हालत है मैं क्या ही बताऊँ। मतलब बात चौरानवे नंबर की नहीं है, बात ये ये है कि आप कोई भी कॉलेज उठा लेंगे, कोई भी, अभी तो उसमें आधी से ज़्यादा सीटें खाली पड़ी होंगी। तो समस्या ये है, आप एसजीटी का पूरा ले लीजिए, जो उसका टोटल BDS सीटें हैं, अभी तक पच्चीस लोगों ने सिर्फ एडमिशन लिया है BDS में, एसजीटी में, और एलोकेशन हुआ, एडमिशन तो भी होगा, राइट। ऐसे ही हर जगह का हाल है। जो बिल्कुल टॉप क्लास कॉलेज है डीएवी यमुनानगर, जो कि फेमस है हरियाणा में BDS के लिए, उसकी भी देखिए अभी तक ऐसा लग रहा है सत्रह सीटें भरी हैं सिर्फ।
तो ये कहानी है जी, या राउंड वन में शायद अलग से पहले भर गया होगा अगर मैं और अच्छे से देख लूँ कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो राउंड वन में ही ले लेते हैं, क्योंकि इसमें ये ब्लैंक ये खाली आ जाता है। तो हम सबको भी जोड़ लेना तो भी देखिए काफ़ी काफ़ी सीटें हैं जो खाली पड़ी। तो डीएवी यमुनानगर जैसे कॉलेज की BDS की सीटें खाली पड़ी हैं, यही सच्चाई है BDS की। तो इस वीडियो में हमने क्या सीखा, जो सरकारी वाले हैं वो अपना आईपी, एमसीसी और हरियाणा एक्स बना के देख ले कि उनको क्या मिलने की संभावना है और क्या वो राउंड थ्री में अपग्रेड कर सकते हैं। प्राइवेट वालों के लिए तसल्ली ये है कि जो भी आप में से एक सौ साठ, एक सौ सत्तर नंबर वाला है, तसल्ली से बैठी आपको सीट मिल जाएगी। इस बार आपको कोई तमिलनाडु की डीम्ड यूनिवर्सिटी लेने की जरूरत नहीं है, जो कि मैंने अपने सभी क्लाइंट्स को बताया। मैं बड़े शौक से कह सकता हूँ, आप फ़ोन कीजिए, आप हमें कमेंट डालिए, नॉट अ सिंगल क्लाइंट जिसको हमने तमिलनाडु और पौंडीचेरी भेजा डीम्ड यूनिवर्सिटियों में, पैकेजेस में, क्योंकि सबको मैं समझाता था कि वेट कीजिए। और जैसे ही जिस दिन राउंड वन यूपी का रिजल्ट आया था, जिस बात को बहुत टाइम हो गया, वो रिजल्ट देखते ही मैंने कह दिया था कि जब 120 नंबर पे MBBS की सीट मिल गई थी नॉर्थ में, तो मैंने सबको कह दिया था कि इस बार MBBS की सीट का कोई शॉर्टेज नहीं होगा। आप जो नीट क्वालिफाइड भी हैं उनको नॉर्थ में आराम से 75 लाख के पैकेज में सीट मिलेगी। देखिए मतलब झज्जर कोई बहुत अच्छा कॉलेज नहीं है, लेकिन 75 लाख में आपकी MBBS हो रही है। तो वो जो तमिलनाडु की दो तीन डीम्ड है या पौंडीचेरी की दो तीन डीम्ड है, वो भी तो उसी उतनी ही बेकार है। तो हम वहाँ पर जाके एक करोड़ दस लाख बीस लाख भी खर्च करें, इतना दूर रहें, दूसरी लैंग्वेज में पढ़ें, इससे अच्छा तो पचहत्तर लाख रुपए देके भी झज्जर में पढ़ लें। और यही मैंने राउंड वन की cut off देखते ही कह दिया था। कारण इसका यही है क्योंकि देखिए मैं सिर्फ MBBS काउंसलर नहीं हूँ, मैं एक मैनेजमेंट कंसल्टेंट भी हूँ। मेरे पास कई, मैं लोगों को समझाता हूँ कि मेरे दस कामों में से एक काम है MBBS इंडिया काउंसलिंग। और पिछले एक साल से ना देश की अर्थव्यवस्था वाकई ही चरमरा चुकी है, खासकर मिडिल क्लास के लोगों के लिए। और देखिए MBBS इंडिया में इतनी महंगी फीस कौन भरता है? अक्सर या तो होते हैं जो पुराने मोटे बिजनेसमैन या मोटी तनख्वाह वाले, या तीसरे कई लोग ना अपनी ज़मीन बेच के, खासकर वही नॉर्थ में, कि किसी किसान के बच्चे ने करा नीट, ढाई सौ नंबर आए, उन्होंने अपना एक किला दो किला बेचा और उससे फीस निकाल ली। लेकिन इस बार प्रॉपर्टी इतनी डाउन है कि ना वो ज़मीनें बिक नहीं रही है। जी हाँ, क्योंकि मेरे भी दो क्लाइंट ऐसे थे, काउंसलिंग शुरू हो गई, उन्होंने बोला सर आप आगे बढ़िए, हमारी ज़मीन हमने सेल पे लगाई रखी है, पाँच सात दिन में पेमेंट आ जाएगी। उनकी ज़मीन बिकी ही नहीं और उनको बच्चे की MBBS का ख्वाब फिलहाल रोकना पड़ा। तो इस वजह से ना ये जो प्रॉपर्टी की चाल इस समय रुक गई है, ये कारण है कि MBBS की सीटें नहीं भर रही है। तो अगले साल क्या पता ऐसा ना हो, तो अब ये मैं सोचेगा कि अब हर साल नीट क्वालिफाई करते हैं MBBS मिल जाएगा। मेरे कहने का मतलब ये था। ओके, Best wishes, best of luck. अभी भी आप हमसे कोई सलाह लेना चाहें 9643362320 पे कॉल कीजिए। डिटेल एनालिसिस मैंने बताया जी, हम वो पेड क्लाइंट के अलावा किसी के लिए नहीं करते। छोटी मोटी सलाह लेनी है आप एक मिनिमम फ़ोन कॉल कर सकते हैं। आप मेरा चार्जेस जानते ही हैं, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ होते हैं दस से पंद्रह मिनट की कॉल के लिए। उसमें मैं आपके बेसिक डाउट्स क्लियर कर देता हूँ। पूरा काम कराना है तो you have to pay the full money. Okay, best wishes, best of luck, आपका दिन शुभ हो।